अगर आपका बेबी जो है पाँच महीने का हो गया है या होने वाला है और आप ये जानना चाहते हैं कि इस एज तक बच्चे क्या-क्या चीजें करने लग जाते हैं, क्या-क्या माइलस्टोन वो अचीव कर लेते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि पाँच महीने का बच्चा जो है उसको कितनी नींद लेनी चाहिए, उसका वेट और हाइट कितना होना चाहिए और क्या-क्या चीजें जो है पाँच महीने का बच्चा करने लग जाता है। सबसे पहले हम वो चीज जानेंगे जो कि हर पेरेंट जानना चाहते हैं, वो होता है कि बच्चे का जो इस टाइम तक वेट है, वजन कितना होना चाहिए। तो अगर हम बेबी गर्ल की बात करें तो उनका जो वेट है वो 5.6 किलो से लेकर 7.5 किलो तक हो सकता है और उनकी जो लंबाई है वो 63.7 सेंटीमीटर तक हो सकती है। वहीं अगर हम बेबी बॉय के वेट और हाइट की बात करें तो उनका जो वजन है वो 6.2 किलो से लेकर 8.2 किलो हो सकता है और उनकी जो हाइट है वो 64.7 सेंटीमीटर तक हो सकती है। अब हम जानेंगे कि बच्चे का कितना ग्रोथ जो है इस एज तक हो जाता है, पर आपको ये समझना जरूरी है कि बच्चे जो है अक्सर पांच महीने की उम्र तक ये चीजें करने लग जाते हैं, पर हाँ कुछ बच्चे जो हैं पंद्रह या दस दिन पहले से चीजें कर सकते हैं या फिर कुछ बच्चे जो हैं दस पंद्रह दिन बाद भी चीजें कर सकते हैं। तो ये चीजें होना जो है नॉर्मल है, पर हाँ कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनमें कि आपको बिल्कुल भी इसको इग्नोर नहीं करना है और अपने बेबी को ऐसे केसेस में डॉक्टर के पास लेके जाना है। वो चीजें मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी। चलिए अब जानते हैं कि आपका पांच महीने का बेबी क्या-क्या चीजें करने लग जाता है। सबसे पहली चीज कि आपके बेबी का जो बॉडी में कंट्रोल है वो पहले से अच्छा हो गया है। अब बॉडी कंट्रोल से मेरा मतलब है कि बच्चा अपनी गर्दन अच्छे से संभालने लग गया है। बच्चे को आप टमी टाइम दे रहे हो या पेट के बल लिटा रहे हो तो बच्चा जो है हाथों से ऊपर उठने की कोशिश करने लग जाता है। बच्चे का नेक कंट्रोल अच्छा हो गया तो बच्चे को जो आप सपोर्ट के साथ बैठाते हैं ना थोड़ा सा, तो बच्चा जो है सपोर्ट के साथ बैठने लग जाता है। बच्चे को आप हाथ पकड़ के थोड़ा सा खड़ा करने की कोशिश करते हैं तो बच्चा जो अपने पैरों को नीचे मतलब धकेलने की कोशिश करता है। तो ओवरऑल बच्चे का जो बॉडी कंट्रोल है वो पहले से अच्छा हो गया है। नंबर टू, आप चीज देखेंगे कि बच्चा जो है अब कई चीजें ढूंढने की कोशिश करने लग जाता है। मान लीजिए आपने बच्चे के सामने कोई चीज जो है तकिए के पीछे रख दी है या फिर कोई भी टॉय छुपा दिया उसके सामने, तो बच्चा जो है उन चीजों को ढूंढने की कोशिश करने लग जाता है। ये भी बच्चे के डेवलपमेंट का, विकास का ही पार्ट है। नंबर थ्री, पांच महीने की एज में बच्चे जो हैं रोल ओवर करना मतलब पलटी मारना भी सीखने लग जाता है, शुरू कर देता है। राइट साइड लेफ्ट साइड में दोनों साइड से पलटी मारना वो शुरू कर देते हैं। तो इस एज में आपको बच्चे का बहुत ध्यान रखना है। बच्चे को कभी भी बेड पर अकेला छोड़कर आपको नहीं जाना चाहिए, वरना बच्चा जो है बेड से गिर सकता है। नंबर फोर, इस एज में बच्चा जो है हर चीज को टच करके जो है देखने की कोशिश करता है कि ये चीज क्या है, क्योंकि उसके लिए वो चीज बहुत नई होती है। हर चीज देखकर वो बहुत ज्यादा क्यूरियस होता है, तो हर चीज को टच करना और हर चीज को मुंह में देना, ये तो पांच महीने के बच्चे बहुत ज्यादा करते हैं और आपने भी अपने बच्चे में ये चीज जरूर देखी होगी। नेक्स्ट, इस एज में जो है बच्चे अपना नाम भी अच्छे से पहचानने लग जाते हैं। अगर आप बच्चे को उनके नाम से पुकारते हैं तो बच्चा जो है रिएक्शन देता है, बच्चा ढूंढने की कोशिश करता है कि उनको जो है किस तरफ से पुकारा गया और उधर उधर देखना शुरू कर देते हैं।
एक और चीज़ आप देखेंगे कि जब आप अपने बच्चे को जो कि 5 महीने का है उसको मिरर के शीशे के सामने लेकर जाते हैं ना, तो बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और बच्चे जो हैं उनसे बातें करने लग जाते हैं और आप एक बार उनको दिखा दीजिए तो बच्चा बार-बार शीशे में जाकर जो है बात करने की कोशिश करने लग जाते हैं। अगली चीज़, बच्चों में जो है 5 महीने की उम्र तक इमोशनल डेवलपमेंट भी काफ़ी हो जाता है। यानी कि अगर आप बच्चे से जो है प्यार से बात करते हैं तो बच्चे को समझ में आता है कि हाँ, मुझसे प्यार से बात कर रहे हैं। अगर आप बच्चे को थोड़ा-सा तेज़ आवाज़ में बात करते हैं, मान लीजिए आप बच्चे को बोलते हैं कि नो, नहीं, ऐसा नहीं करना है, तो बच्चा जो है वो इमोशंस जो है समझने लग जाता है। उसको समझ में आ रहा है कि ये चीज़ जो है नहीं करने के लिए बोला गया है या तेज़ आवाज़ में बोला गया है, तो बच्चे जो हैं उसके अकॉर्डिंग जो है या तो बहुत खुश हो जाते हैं अगर प्यार से बोला है तो, और अगर आपने डांट कर बोला है तो बच्चे रोने लग जाते हैं। नेक्स्ट, 5 महीने के उम्र के बच्चे जो हैं हर चीज़ जो भी उन्हें नई दिखती है उनकी तरफ जो है बहुत ज़्यादा एकदम से मतलब क्यूरियस हो जाते हैं देखने के लिए कि ये क्या चीज़ है या ऐसा क्यों हो रहा है। क्योंकि देखेंगे आपके ब-, बच्चे के लिए कोई भी नया टॉय लेके आए हैं या फिर कोई भी चीज़ है जो कि नई है और कलरफुल है, तो बच्चे उसकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। उनको समझना है कि वो चीज़ क्या है और उनको वो चीज़ चाहिए ही होती है। अगर वो नहीं मिलती है तो वो अक्सर रोने भी लग जाते हैं। एक और चीज़ आप देखेंगे कि 5 महीने का जो बच्चा है उसकी टीथिंग प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाती है, यानी कि बच्चे के दांत आने जो है शुरू हो जाते हैं। अब टीथिंग प्रोसेस स्टार्ट होने का मतलब है कि बच्चे के जो गम्स हैं वो आप देखोगे कि रेड होने लग गए हैं, लाल लाल हो गए हैं। बच्चे को खुजली जो है इस टाइम पर ज़्यादा होती है और हर चीज़ बच्चा मुंह में डालता है इस टाइम पे, तो इस टाइम पर आप बच्चे को टीदर दे सकते हैं। पर जो ये जो प्रोसेस है ना, ये 5 महीने की उम्र में जो है ये शुरू हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, अगर हम नींद की बात करें कि 5 महीने के आसपास का बच्चा कितनी देर सोता है, तो 5 महीने के बच्चे को कम से कम 12 से 15 घंटे की नींद जो है लेनी चाहिए। एक अच्छी नींद है उनकी एज के हिसाब से। और आप खुद देखेंगे कि बच्चे की नींद में जो है काफी चेंज आ गया है। जहां बच्चा पहले, अ, थोड़ी-थोड़ी देर में उठ के रोने लग जाते थे, एक प्रॉपर लंबी नींद नहीं लेते थे, वहां 5 महीने के आसपास बच्चे का एक अच्छा पैटर्न सेट हो जाता है। नेक्स्ट, कुछ बच्चे जो हैं 5 महीने की उम्र में क्रॉल करना यानी कि घुटनों के बल चलना भी स्टार्ट कर देते हैं। ऐसा बहुत कम बच्चों में होता है, पर हाँ कुछ बच्चे जल्दी क्रॉल करना सीख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीजें थी जो कि आपका बच्चा अगर 5 महीने का हो गया है या होने वाला है तो ये सारी चीजें जो है आपका बच्चा करने लग जाता है। अब देखिए, आपके लिए ये समझना जरूरी है, जैसे मैंने बताया था कि कौन सी चीजें अगर आपका बच्चा नहीं कर रहा तो आपको डॉक्टर के पास लेके जाना है। देखिए, अगर आपका बच्चा जो है इस उम्र में गर्दन संभालना अभी तक नहीं सीखा है, मतलब अगर आपका बच्चा जो है जब आप आवाज देते हैं, उसका नाम पुकारते हैं, आवाज की तरफ कोई रिएक्शन नहीं दे रहा है तो डॉक्टर के पास लेके जाना है। अगर आपका बेबी जो है, आ, जो अपने पेरेंट्स हैं, अपने घर वाले हैं, उनको देखकर और जो स्ट्रेंजर्स हैं उनको देखकर एक ही रिएक्शन देता है, मतलब होता है ना कि पेरेंट्स को देखकर बच्चे खुश रहते हैं और स्ट्रेंजर्स जब भी आते हैं तो उन्हें देखकर रोने लग जाते हैं, ऐसा नहीं करता है बच्चा, एक ही रिएक्शन दे रहा है, तो भी आप बच्चे को डॉक्टर के पास लेके जाइए। इसके अलावा अगर आपका बच्चा कोई भी छोटे-छोटे से वर्ड्स जो हैं, माँ बाप, चाहे कोई भी वर्ड है, वो अगर नहीं बोल पा रहा है बिल्कुल भी, तो भी ऐसे केस में आपको अपने बेबी को डॉक्टर को दिखाना चाहिए। आपका बच्चा पाँच महीने का हुआ, दस पंद्रह दिन और वेट कीजिए। अगर बच्चा पंद्रह दिन बाद जो है सारी चीजें करने लग जाता है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। फ्रेंड्स, यही था आज का वीडियो। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर कोई ऐसा टॉपिक है जिस पर आप वीडियो चाहते हैं तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.